एक लड़के के एक्सिडेंट के बाद वा उपने होस्पिटल की खिटकी से एक ब्यूटिफुल सी लड़की को देखता है देखते हुए उसने नोटिस किया कि उस लड़के ने किसी का मर्डर कर दिया है कहानी में ट्विस्ट दब आता है जब एक स्टेंजर का उसे मैसेज आने लग जाता है उसे उस मर्डर के बार में सब कुछ पता था अब आगे क्या होगा ये इस मूवी की मिस्ट्री है हेलो फ्रेंट्स आज मैं आपको 2017 की एज ओफ इनोसंस ए मिस्ट्री थिलर मूवी एक्स्प्लेंट करने वाला हूँ इसमें अलग-अलग ट्विस्ट आं टर्न्स आते है तो अंदर किस वीडियो को ज़रूर देखेगा बीना किसी दरीके एक्स्प्लेंशन स्टार्ट करते है मूवी स्टार्ट होती है और हम हमारे मेन गैरिक्टर कैंग से इंट्रोड्यूस होते है कैंग 19 येर्स से है उसे अपने बाइक पर अलग-अलग प्लेसे पर जाना अच्छा लगता है उसका मानना है हमें लाइफ में जो भी चीज़ करनी है जो भी चीज़ चाहिए वो जल्दी से कर लेनी चाहिए बाद में हमें पच्छता ना न पड़े आज भी हो कही जा रहा था तब ये अचानक से आगे की गाड़ी से एक टायर नीचे गीरा ये कैंकी गाड़ी पर आ रहा था तो इस वज़े से उसका बैलन्स चला किया नीचे गिरकर उसका एकसिड़न्ट हो जाता है इसके बारे में उपने पैरेंट्स को बता कर वरी करवाना नहीं चाहता था तो अपने फ्रेंड्स को उसमें कॉल किया उसके फ्रेंड्स उसे होस्पिटल में एनमिट करकर उसका बहुत खैल रखते है इन फ्रेंड्स में एक लड़की है जिसका नाम है जूली पर हम इसे जूली बुलाएंगे क्योंकि यह सारे नाम complicated न हो जाए जूली के साथ उसका फ्रेंड भी था जिसका नाम था जाओ उसके फ्रेंड ने उसे कहा कि तुम्हें इस तरीके से इतना जाथा खुमना नहीं चाहिए वो उन्हें भी वही बात बताता है कि लाइफ में में कुछ भी regret नहीं करना चाहता उसके बेड के पास और एक patient था इस old man को type 80's बीपी है वो हमेशा hospital में रहता है उन्हें medicine देने के लिए एक nurse है और एक old man उस पर भी line मार रहा था next scene में हम देखते हैं कि जूली कैंग के पास आई हुई थी actual में उसे बहुत like करती है पर कैंग को इसके बारे में पता नहीं जूली ने उसे का यह तुमें thankful होना चाहिए कि एक medical student तुमारी friend है कैंग ने उसे का तुमारी earring बहुत ही beautiful लग रही है यह सुनकर जूली को बहुत अच्छा लगता है आज कल कैंग इस hospital में बहुत ज़्यादा बोर हो रहा था तो किटके से हमेशा पाहर देखता है सामने एक बड़ा सा घर था उसमें उसने देखा तो एक बहुत ही beautiful सी लड़की थी यह हमारी और एक man character है उसका नाम है जी है कैंग उसे देखकर बहुत interested हो गया उसे सही से देखनी पा रहा था तो अपने friend को call लगा कर उससे एक scope मंगा लेता है scope मिलने के बाद कैंग हमेशा उसे देखनी लग गया वो wonder करता है कि उसका आवास कैसा है उसका nature कैसा है क्या उसका कोई boyfriend होगा उसे अपने mobile पर एक message आया जो एक stranger से था वो उससे बुच्छता है कि तुम हो को stranger ने कहा मैं तुम्हारे पास के cafe से ही बोल रहा हूँ कैंग को ए messages बहुत ही casual लगे एक दिन जब वो घर पर नजर अग रहा था इस fight में father ने mother को नीचे गिरा दिया इसके बाद mother और GI आये उसके room में गए एक कुछ discuss कर रहे थे जिया फिर फिर जबने फादर के पास आई उसके पास एक sharp object था वो अपने फादर को मारने वाली थी तब ही उस old man ने कैंग से उसका scope ले लिया कैंग क्या देख रहा है वो भी देखना जादा था कैंग जिया को प्रोटेक करने के लिए उस old man से उसकोप ले ले लेता है इन दोनों में थोड़ा सा जगड़ा हो गया था जब उसने फिर से scope से देखा तो जिया के फादर नीचे गिरे थे उनका बहुत सारा खून में चुका था जिया और उसके मदर ये blood को साफ कर रहे थे ये देखकर कैंग को बहुत ही शौक लगता है अगली दिन उसने और भी नज़र रखी फिर से coffee shop वाला आदमी घर के बाहर आया था कैंग के वाज उसके नर्स उसका check-up करने के लिए वो गहती है तुम आगे के घर पर नज़र रख रहे थे old man ने मुझे बताया मैं समझ सकती हूँ आगे के घर में जो लड़की रहती है वो बहुत beautiful है नर्स के जाने के बाद कैंग ने face से नज़र रखी जिस कारबेट पर blood पड़ा था उस कारबेट को धोने के लिए भेजा जाता है राद में कैंग को अपनी injuries की वज़े से ज़रा pain होने लग जाता है उसने नर्स को बुलाया पर नर्स आसपास नहीं थी तो खुच चल कर उसे ढोनने लग जाता है उसने एक रूम में देखा कि नर्स किसे के साथ intimate हो रही है ये वही आदमी है जो नीचे का coffee shop चलाता है कैंग को ठीक लगने के बाद राद में फिर से उसने जिया के घर पर देखा जिया एक बैग घसीटे घसीटे लेकर जा रही थी घर के बास के construction site में उसने इस बैग को गार दिया अगले दिन कैंग के फिरेंड उसे मिलने के लिए आये हुए थे उससे कहता है मुझे जरा बाहर घुमने के लिए जाना है वो construction site पर आया और देख लेता है जिया ने जिस बैग को काड़ा था वो safe है या नहीं और देते हैं वो cafe owner से उसने बात की उसने जिया के बारे में उससे पूछा वो कहता है क्या तुम उस घर के लोग को चानते हो मैंने सुना कि उनके घर में बहुत सारे जगड़े चलते है cafe owner कहता है कि मुझे इसके बारे में कुछ भी पता नहीं है कैंग जब फिर से hospital में आया तो nurse उसे कहती है तुम्हारा room हम change कर रहे है कैंग बहुत जादा गुस्सा हो जाता है को कहता है मुझे इसी room में रहना है अगर तुमने मुझे यहा रहने नहीं दिया गरबर भी जूली उसका खैल रख रही थी गरबर उसे एक mail मेलता है जिसमें लिखा है कि मुझे पता है कि तुम क्या कर रहे हो तुम danger में हो कैंग जिया को बहुत like करता है murder के बाव उजूद वो उसे protect करना चाहता है अब इसके बाद थोड़ी दिन बीट कैंग का प्लास्टर निकल चुका है वो फिर डारेक्ली जिया के घर के बाहर या आता है जिया आज अपने work के लिए ज़रा late हो चुकी थी तो उसे उसके घर का security कार्ड नीचे गिर गया ये कैंग ने देखा और ये लेकर वो घर के अंदर गुश गया घर में सारी चीज़े देखती हुए वो जिया के रूम में आया उसके रूम में map लगा था जिस जगा पर वो जाना चाहती है इसमें सारी जगा पर point करकर रखाया कैंग imagine करता है कैंग चाहता था कि जिया जिस भी प्लेस पर जाया वहास उसे पोस्ट कार्ड भीजिये देखते देखते ही जिया फिर से घर में वापस आके वो और उसकी मदर एक दूसरे के साथ जगड रहे थे जिया बता रही थी कि मुझे इस तरकी की लाइफ नहीं जीनी पर उसकी मदर उसे फोर्स करती है अगली दिन कैंग फिर से जिया का पीछा करता है वो कैफे में गई और कैफे उनर के पास रो रही थी इसके बाद वो जहाँ भी जाती है उसका पीछा करता है पीछा करते करते कैंग को फिर से स्रेंजर से मेसेज आया इसमें लिखा था, मुझे पता है कि तुम क्या कर रहे हो कैंग की जिया पर नज़र रखती हुए फोटो उसने निकाली हुई थी कैंग वंडर करता है कि हो कौन सकता है वो सब पर शक करने लग गया था इसके बाद वो जिया का पीछा करती हुए जहाँ पर वो काम करती है वहाँ पर पहुच गया उसने नोटिस किया इस ओफिस में वैकेंसी से वो हमेशा जिया के पास ही रहना चाहता है उसे और भी जान लेना चाहता है तो इसी वज़े से यहाँ पर अपलाई कर देता है जॉब मिलने के बाद स्ट्रीट पर जाकर अलगर लोगों के सर्वे लेने का उसका काम था इस सब्मीट करने के लिए जिया के पास आया जिया कहती कि तुमने बहुत ही कम सर्वेज लाए तो अब क्या था कैंग अगली दिन बहुत महिनत करता है उसने बहुत सारे सर्वेज लाए ये काम करते करते जिया के घर के कारपेट की वाशिंग जीज जगा पर हुई थी वो जगा उसने देखी यहाँ पर वो इंक्वारी करने वाला था तब ही उसका फ्रेंड उसी मिल जाता है कैंग कहता है कि जूली को भी बुला लो कैफे में कैंग ने देखा कि उसके होस्पिटल की नर्स कैफे ओनर और उसके फ्रेंड भी थे वो इनी सब पर शक कर रहा था उसने फिर स्टेंजर को मैसेश किया कि तुम्हें सब कर क्यो रहे हो स्टेंजर का रिपला आया कि मैं तुम्हें हल्प करना चाता हो यह रिपला आने के बाद कैंग सब के फोन कहा है यह देख रहा था बागी लोग काम कर रहे थे और उसके फ्रेंज की फोन ही टेबल पर थे इसका मतलब है स्टेंजर इन में से कोई भी हो नहीं सकता अगले दिन कैंग अपने काम पर स्टेश के पास बैठा हुआ था कंपनी की कुछ ओफिसर डिसकस कर रहे थे कि जिया के फादर आज कल कंपनी में आनी रहे कंपनी के नाम पर उन पर बहुत बड़ा लोन है अब इसका क्या होगा ये सब सुनने के बाद कैंग जिया के पास आया उससे कहता है आज कल तुमारे फादर काम पर क्यों नहीं आ रहे जिया बुशती कि तुमने ऐसा क्यों कहा वो गहता है कुछ लग तुमारे फादर के बारे में बात कर रहे थे जिया करती कि मेरे बारे में भी बोल रहे होंगे सबको लगता है कि मेरे फादर की वज़े से ही मुझे जॉब मिला जिया उससे बता थी कि मेरे फादर सिब जरा बीमार है वो थोड़ी दिर में वापस आ जाएंगे इसके बाद नेक सीन में जिया लंच करेई थी तो कैंग उसके पास आ गया उससे बुशता है क्या कल रात तुम फ्री हो उसे एक अच्छे से रेस्टॉर्ण में लेकर जाना चाहता है तब ही जिया की मदर वहाँ आ गई थी बहाँ जाकर जिया उससे बात करती है और फिर वो वापस आई वो कैंग के साथ डेट पर जाने के लिए मान गई थी जिया के जाने के बाद कैंग को मैसेज आया मर्डरर के साथ मजे कर रहे हो ये दोनों एक साथ बेटे थे इसकी फोटो भी स्टेंजर ने उसे भेजी हुई थी कैंग जल्दी से काउंटर रपोश था है कि यहाँ पर कोन बेटा था उससे पता जला है कि एक लड़की थी जो ग्लासेस पहन थी है कैंग जी जी इस प्लेसेस पर जाकर आया था इन सारे प्लेसेस के बारे में उसे बताता है कहता है लाइफ बहुत ही शॉर्ट है हमें अभी के अभी इसे जी लेना चाहिए हम परफेक्ट मुमेंट का वेट नहीं कर सकते है अगर हमने इसा नहीं किया तो बाद में हमें रिग्रेट करना पड़ेगा ये बाद जुली को पसन आती है इनकी डेट बहुत अच्छी गई थी वो अब घर जा रही थी तो कैंग ने कहा तुम्हें घर तक छोड़ देता हूँ उसे उसकी स्टीट का भी नाम लिया था इस बाद जुली बहुत ही सस्पीशेस हो कि वो कहती है तुम्हें मेरे बारे में बहुत सारी चीज़े बता है मैं कहा रहती हूँ मैंने इसके बारे में तुम्हें नहीं बताया था क्या इंकी चोरी पकड़ी की उसे अनेसली सब कुछ बताता है वो गयाता है कि मैंना accident हुआ था मैं तुम्हारे घर के सामने के hospital में था मैं तुम्हें first time देखा तो तुम मुझे बहुत अच्छी लगी थी मैं तुम्हें बहुत ही interested हो गया मुझे जब पता चला कि तुम कहाँ पर काम करते हो तो तुम्हारे पास रह सको इसलिए मैंने वही पर job ले लिया मैं तुम्हें बहुत like करता हो ये सब सुनकर जुली ने उसे गले लगा लिया इन दोनों को हक करते हो जिया के मदर के bodyguards नहीं ने देख लिया वो बहुत ज़ादा गुस्सा हो गए थे कैंग को warning देते है कि जिया से ज़रा दूर रहना अगले दिन कैंग जब काम बर गया तो जिया उससे कहीं भी नहीं मिलती उसका घर भी बन पड़ा था इसके बाद वो directly कैफे ओनर से आकर बात करता है वोसे कहता है कि मुझे पता है कि तुम और जिया फ्रेंड हो वो कोई struggle में तुमें मुझे help करनी पड़ेगी कैफे ओनर ने का क जिया को पता है कि वो मुझे कहाँ डूण सकती है अगर उसे मेरी ज़रूद होती तुम मुझे धूण लेती है एक काफे उनर कैंग को वोन करता है कि उससे ज़रा दूर रहो तुम उसके लिए सही नहीं कैंग जिया से फिर से मिलना जाता था पर मिलने का कोई भी वे नहीं है तो फिर वो डारिकली कंस्ट्रक्शन साइट पर पहुचा ये कंस्ट्रक्शन साइट जिया आपने बेटरूम से देख सकती है तो यहाँ बर उसने एक साइन बना लिया पास जो कैफे है इस कैफे का इस साइन था फिर वो इस कैफे में जाकर राद बर वेट करता है बाहर बारिश होने लग गई थी यही बर वो खड़ा होकर वेट कर रहा था सुबा होने के बाद फाइनली जिया उसके पास आगी वो कहती कि तुम पागल हो राद बर वो ही बेटा था यह दोनों एक दुसरे को गले लगा लेते है जिया कहती कि अब उस घर में मैं नहीं रह सकती जिज़ भी जगाव पर जाना चाते थे डारेक लिए उस जगाव पर निकल जाते कैंग जिया को एक बीच दिखाने के लिए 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 लिखकर आया वो गहता है जिस दिन मेरा एक्सिडन्ट हुआ था मैं इसी बीच पर आ रहा था मेरा एक्सिडन्ट नहीं होता तो तुमसे नहीं मिलता वो गहता है तुमसे मिलने के लिए फिर से मेरा एक्सिडन्ट हो फिर भी वर्थिट होका ये दोनों एक दूसरे के साथ बहुत एंजॉय करते है रात में होटेल में आकर इंटिमेट हो गए इसी तरीके से इनके relationship डेवलोप होती गई अब एक मन्थ हो चुका है ये पूरा मन्थ होटेल में ही थे यहाँ से जाने के लिए कैंग ज़रा upset था तो जिया कहती है क्यों ना हम और एक मन्थ रुख जाए कैंग इसके लिए excited हो जाता है होटेल का सारा बिल जिया ने पे किया ये फिर से बहुत enjoy करते है एक दिन गुमते गुमते कैंग को एक बाइक बहुत पसन आई जिया और कैंग अपने रूम में थे कैंग उसके drawing बना रहा था जिया बुछती है तुम मेरी drawing क्यों बनाते हो कैंग ने का मुझे हर एक beautiful चीज की drawing करना अच्छा लगता है जिया फिर उससे नीचे लेकर गए उसने कैंग के लिए वो bike buy कर ली थी वो इसके लिए बहुत ही excited हो गया ये दोनों फिर ride के लिए जाते है कैंग फिर wonder करता है कि जिया के पास इतने सारे पैसे आते कैसे है वो तो कोई भी credit card विगरा भी use नहीं कर रही जिया इस बात को पूरी दरीके से ignore कर देती है अब कैंग को फिर से stranger का message आया इसमें लिखा था कि जल्दी से फिर से टाउन में वापस आ जाओ वरना जिया ने जो भी क्या है इसके बारे में सब को बता दूँगा कैंग इस stranger से मिलने के लिए city में पहुच आ पर जिया के मदर के bodyguards उसे देख लेते है वो वहाँ से भागा पर bodyguard ने उसे पकड़ लिया था उसे बहुत मारते है उन्होंने उसे warning दी कि जया को फिर से वापस लेकर आओ वो वैचारा injured था तब ही उसके mobile पर एक वीडियो आता है यह वीडियो उस construction site का है और इस stranger उस construction site को खोट रहा था ताकि जया ने जो back गाड़ी थी हूँ बाहर आ जाए क्यांग भागते भागते जल्दी से वहाँ पर पहुँच गया पर इस stranger वहाँ से भाग जाता है क्यांग इस गड़े को भरने लग गया था पर construction worker ने नोटिस कर लिया यहाँ पर पुलिस वगरा बुलाया जाते है यह गड़ा खुदने के बाद उसमें से एक डेड़ बेबी निकला क्यांग को इस बाद से बहुत बड़ा शौक लगता है इस सब की investigation हुई तो पुलिस को बता चला क्यों बेबी अल्रेड़ी डेड़ था आगे के hospital से बेबी का specimen छोरी हुआ था और यहाँ पर गाड़ दिया गया है जाओ यह सारी चीज़े figure out नहीं कर पाता वो फिर directly हुआ हुस्पिटल में बहुच गया नर्स पर बहुत ज़्यादा गुस्सा हो चुगा था कहता है तुम्हें यह साथ मेरे साथ कर क्यो रही हो क्या वो बेबी तुम नहीं गाड़ा था नर्स कहती कि मैंने कुछ भी नहीं किया है बेबी का specimen hospital से गायव हो चुगा था जिया के father इस hospital की owner थे वो कहती है जिया के father ने इसके बारे में report करने के लिए मना किया था कहाई नर्स को इसके साथ जो भी हो रहा है यह सारी चीज़े बताए नर्स कहती कि अगर तुमें लगता है कि जिस stranger ने तुमें message किया है वो और इस बेबी को चुराने वाला एक ही person है तो मुझे बताए कि वो कोन है security footage से हैं पता चल गया था कि बेबी को किसने चुराया था director ने मुझे इसे report करने से मना किया क्यूंकि उसकी daughter ही थी इस सुनने के बाद कैंग directly जिया के पास बोचता है पर जिया के बाद जूली आई हुई थी उसके हाद में acid है जूली बोचती है कि अपने फादर को मारने के बाद तुमने body का क्या किया जिया ने कहा कि उस बैग में बच्चों के खिलों ने थे जूली इस बाद को मानती नहीं तभी वहाँ पर कैंग भोच चुका था जिस stranger का कैंग को message आ रहा था ये जूली ही थी उससे कहती है तुम अपने आखों से जो भी देख रहे थे उस पर बिल्यू नहीं कर पा रहे थे मैं चाहती थी कि जिया के father की body मिलने के बाद तुम्हें पता चल जाए कि जिया एक killer है मैं तुमसे प्यार करती हूँ इसी वज़े से सब मैंने किया कैंग फिगर आउट नहीं कर बाता कि उसने जो भी देखा था इस जुली को कैसे बता था जुली कहती है तुम्हें मैंने जो scope दिया उसे मैंने एक camera install कर दिया था उसके phone में भी उसने एक tracker लगा दिया है जुली भी हमेशे उसका पीछा कर दिया थी हमने movie में देखा था कि कैंग को जब शक आया था तो उसने जुली से डारेक्ली video call पर बात की थी इसके explanation में जुली कहती है कि मेरा friend ये सब करने में मुझे help कर रहा था इनके पास और एक mobile था इस वज़े से कैंग कुछ भी figure out नहीं कर पाया जुली का friend भी हाँ पर पहुच जाता है उसे समझाने की कोशिश करता है वो भी उसे बहुत प्यार करता था कैंग को जुली की feelings के बारे में पता नहीं था इसके लिए हो sorry कहता है जुली और भी ज़्यादा डिस्टरब होगी उसके हाथ में acid था जो अपने आप पर वो डालने वाली थी जिया जल्दी से उसे इसके हाथ से निकाल लेती है तो उसका खुद का हाथ भी थोड़ा सा burn हो गया था इसके बाद police school आया गया और जुली उनके साथ चली जाती है सब के जाने के बाद कैंग जिया से बात करता है कहता है तुमने अपने फादर को मार डाला पर फिर भी मुझे इससे कुछ भी फरक नहीं पड़ता कि तुमसे प्यार करता हो और तुम्हारे साथ ही रहना चाता हो जिया कहती कि अभीअभी मैंने तुम्हारे बारे में जोबी का यह सब कूल चीजे सच थी मैं सिर्फ तुम्हारे यूज कर रही थी इसके बाद वो अपनी मदर के साथ गाड़ी में चली जाती है क्यांग उसे इस तरीके से जाने नहीं दे सकता था उसने भी उसका पीछा किया वो गाड़ी दोग नहीं रही थी तो मोटर साइकल को आगे किया और अपना एक्सिडन्ट करवा दिया जिया उसके पास है कहती है यह सब तुम कर क्यों रहे हो गाड़ी से जिया के साथ उसके फादर में निकलते है फादर ने का तो इतने दिन तुम इसके साथ थी जिया कहती है क्या मुझे हग नहीं कि मैं किसी से प्यार कर सकूँ फादर जिया से गहते, तुम जो जाओ वो कर सकती हूँ, पर मैं चाहता हूँ कि तुम मेरे साथ चलो, जिया कैंग के पास ही रुकी, उसरा जो हुआ था, इसके बारे में जिया उसे बताती है, वो गहती है, एक्चुल में वो आदमी मेरा फादर नहीं है, मैं अगर उसके घर में रही, तो लोगों को शक होगा, इसलिए हमने उस स्टोरी बना दी है, जिया और इस बिजनसमैन की अलग रिलेशन है, यह बिजनसमैन उसे बहुत सारे पैसे देता है, इसके बदले में जिया उसके साथ इंटिमेट होती है, उसके घर में रहती है, कैंग को बहुत जिया का साथ नहीं छोड़ा, उस रात कैंग जब स्कोप से नजर रख रहा था, तभी ओल्ड मैन ने उसे उसकोप ले लिया था, उतने टाइम में बिजनसमैन ने अपनी बिमारी की वज़े से खुन की उल्टिया की थी, उसे कैंसर था, इसके बाद उसका इलाज करने के ल और फिर वो कैंग से मिली, कैंग पूछता है क्या कभी तुमने मुझसे प्यार किया था, जिया इस पर गुज भी नहीं बोलती, जिया ने डिसाइड किया है कि बिजनसमैन के साथ ही रहना चाहती है, वो बेचा हाट ब्रोकन होकर वहाँ से चला किया, फिर से अपने कैफे ओनर कहता है कि बिजनसमैन की लास्ट डे में, जिया ने उसका बहुत खैल रखा, एक्चॉल में बिजनसमैन को उसकी कंपनी में उसके पार्टनर ने धोका दिया था, ये केस भी चल रहा था, इसमें भी जिया ने उसे सपोर्ट किया, ये केस वो बिजनसमैन जीत गय बाद में उसकी डेट होगी और जिया घर छोड़कर चली की कैंग पुछता है कि अब वो कहा है कैफे उनर ने उसे गा कि वो अलग-अलग प्लेसेज घूमती रहती है हर जगा से तुम्हारी लिए एक पोस्ट कार भेशती है उसे पता था कि कभी ना कभी तुम इस कैफे में वापर्स आओके कैंग रियलाइस करता है यह दस साल पहले उसकी एच कम थी उसकी एजूकेशन कम्पलीट नहीं थी जिया चाहती थी कि अपनी लाइफ में वो आगे जा है वो अब सक्सेस्फूल है और जिया की लोकेशन भी उसके पास है वो शूर था हिजब वो वहाँ जाएगा तो जिया उसका वेट करी होगी यह दोनों फाइनली एक दूसरे से मिल गए जिया हमेशा से उससे प्यार करती थी बर बिजनेसमैन बिमार था उसे इस तरीके से छोड़ कर वो नहीं जा सकती थी इसलिए उसने उसका खैल रखा क्यांगो भी अपनी लाइफ डेवलेप करने का एक अच्छा सा चांस उसने दिया तो इसके बाद यह दोनों फिर से मिले